नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का शिक्षाप्रवाह में। दोस्तों मैं करुणा आज ये वीडियो लेकर आई हूँ राजस्थान वाले बच्चों के लिए जो पढ़ रहे हैं Class 12th में चित्रकला सब्जेक्ट को। तो बेटा उनका चैप्टर नंबर 2 राजस्थानी चित्रकला शैली पर कुछ important questions, one word answers मैं यहाँ पर लेकर के आई हूँ जो कि हेल्पफुल रहेंगे उनके बोर्ड एग्ज़ाम के लिए। देख लेते हैं बेटा, आपका देखो चैप्टर नंबर 1 सिलेबस में नहीं है क्योंकि जो आपका 30% सिलेबस, आ, हटा दिया गया है कोविड के, आ, कारण, इस कारण से चैप्टर नंबर 1 आपके प्री बोर्ड एग्ज़ाम में नहीं आएगा। चैप्टर नंबर 2 राजस्थानी चित्रकला शैली से कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन में सबसे पहला प्रश्न है बेटा आप लोगों के लिए, राजपूत चित्र शैली का सर, अ, शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किस विद्वान ने किया था? तो बेटा आनंद कुमार स्वामी थे जिन्होंने 1916 ईस्वी में राजपूत चित्र शैली का प्रयोग सर्वप्रथम किया था राजस्थानी शैली और पहाड़ी शैली के अंतर्गत। सेकंड है बेटा आपका वसली क्या है? तो चित्रकला हेतु हस्त निर्मित मोटा कागज जिसके ऊपर चित्र बनाए जाते थे, रंग किए जाते थे, वसली कहलाता है। थर्ड है बेटा आपका गीत गोविंद के रचयिता कौन थे? तो जयदेव ने गीत गोविंद ग्रंथ को लिखा है। चौथा है जयदेव किस विद्वान के यहाँ दरबारी कवि थे? तो लक्ष्मण सेन के यहाँ पर जयदेव दरबारी कवि थे। क्वेश्चन नंबर 5 है आपका रसिक प्रिया किसकी रचना है? तो केशवदास की रचना है रसिक प्रिया। छठा है बिहारी सतसई के लेखक का नाम बताओ। तो बिहारी सतसई के लेखक का नाम है Bihari. Question number 7, Datia Mahal के भित्ति चित्र पर किसका प्रभाव देखने को मिलता है? तो बुंदेलखंड का प्रभाव देखने के लिए मिलता है हमको दतिया महल के भित्ति चित्र। आप लोगों को मैं भित्ति चित्र के बारे में बताना चाहूँगी। भित्ति चित्र क्या होते हैं? टेम्परा रंगों के प्रयोग से दीवार पर बनाए गए चित्रों को भित्ति चित्र बोलते हैं, ठीक है। और ये जो टेम्परा जो किया जाता है ये दो, अ, विधि में किया जाता है, जैसे फ्रेस्को बुनो और फ्रेस्को सीको, यानी कि, अ, प्लास्टर की हुई गीली भित्ति पर चित्र किया जाता है और सूखी भित्ति पर चित्र किया जाता है। तो वो जो दो टेक्निक हैं और जो उसके अंदर कलर भरने का जो माध्यम है वो टेम्परा होता है, ठीक है। और राजस्थान में जो भित्ति चित्रण की, अ, विधा फेमस है वो है आइस राइस पद्धति, या फिर उसको हम जयपुर फ्रेस्को भी बोल देते हैं।
क्वेश्चन नंबर आठ है बेटा यहाँ पर आपका 1605 ईस्वी में निर्मित राग महल कहाँ और किसके द्वारा बनाई गई? तो चावंड मेवाड़ का एक कला केंद्र है चावंड, वही चावंड जिसको राजधानी बनाया था महाराणा प्रताप ने। तो इस कला केंद्र पर निसारदी द्वारा जो है 1605 ईस्वी में रागमाला का चित्रण किया गया था। क्वेश्चन नंबर नाइन है बेटा, मेवाड़ में निर्मित रामायण के युद्ध कांड का जो चित्र है, ये चित्र का नाम है रामायण के युद्ध कांड। तो इस चित्र का चित्रकार कौन था? तो साहबदीन थे जिन्होंने इस चित्र को बनाया था। पिछवई क्या होता है? तो श्रीनाथ जी, नाथ द्वारा में होता है ये श्रीनाथ जी, यानी कि भगवान कृष्ण को यहाँ पर श्रीनाथ बोला गया है। तो उनके पीछे उनकी जो जीवन की घटनाएं हैं उन घटनाओं पर आधारित चित्र बनाए जाते हैं और उस पर्दे को श्रीनाथ जी के पीछे बदला जाता, रोज लगाया जाता है, रोज बदला जाता है, प्रतिदिन अलग घटना को वहाँ पर दिखाया जाता है। तो इस चीज़ को बोला जाता है पिछवाई। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ग्यारह, बूंदी शैली के आरंभिक चित्रों के विषय क्या थे? तो राग रागनियाँ या राग माला पर सर्वाधिक चित्र बने हैं बूंदी शैली में और सबसे पहले इसी विषय पर बूंदी शैली में चित्रांकन होना आरंभ हुआ था। क्वेश्चन नंबर बारह है, शिकार के चित्र सर्वाधिक किस शैली में बने हैं? तो इसका आंसर होगा कोटा शैली। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, दक्षिणी शैली का प्रभाव किस शैली में सर्वाधिक देखने के लिए मिलता है? तो बूंदी शैली में सर्वाधिक दक्षिण शैली का प्रभाव हमको देखने के लिए मिलता है। बनी ठनी का चित्र किस शैली से संबंधित है? किशनगढ़ शैली से संबंधित है बनी ठनी का चित्र। संपूर्ण राजस्थानी शैली की अगर हम बात करें तो सबसे सुंदर अंकन किशनगढ़ शैली में हुआ है। और संपूर्ण राजस्थानी शैली की बात करें और पूछें कि सबसे सुंदर चित्र कौन सा है तो वो बनी ठनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बनी ठनी का चित्र किस चित्रकार ने बनाया? तो निहाल चंद ने, जिसको पूरा नाम है सूरजध्वज निहाल चंद या मोरध्वज निहाल चंद भी इनको बोला जाता है। इन्होंने बनी ठनी चित्र को बनाया है। क्वेश्चन नंबर सोलह, राजस्थानी शैली में आदमकद व्यक्ति चित्र कहाँ पर बने? तो जयपुर शैली राजस्थान का ऐसा कला केंद्र है जहाँ पर बहुत बड़े आकार में चित्र बनाए गए हैं। क्वेश्चन नंबर सत्रह, नाथ संप्रदाय से संबंधित चित्र किस चित्र शैली में बने और किसके समय पे बने? तो ये नाथ संप्रदाय के जो चित्र बने हैं वो बीकानेर शैली में बने हैं बेटा। क्वेश्चन नंबर अठारह, साहिब राम किस शैली का चित्रकार था? तो जयपुर शैली का चित्रकार था साहिब राम। बारह मासा क्या है? जैसा कि आपको नाम से ही लग रहा है, मासा, मासा यानी कि मास महीने और बारह यानी कि बारह महीने, तो बारह महीनों पर आधारित जो चित्र बनते थे उसको बारह मासा बोलते हैं। क्वेश्चन नंबर बीस, रागमाला के चित्र कितने भागों में विभाजित हैं? रागमाला, ठीक है, तो छत्तीस या बयालीस, कहीं कहीं छत्तीस भागों में रागमाला पर चित्र बने हैं और कहीं कहीं बयालीस भागों में भी बनाए गए हैं। राग कितने प्रकार के होते हैं उनके नाम आपको बताने हैं। तो राग छह प्रकार के होते हैं, राग भैरव, राग दीपक, राग हिंडोला, राग मलकोस, राग मेघ और राग राजश्री। ये छह राग होते हैं। मेवाड़ में चित्रित प्रेम प्रसंगों में किन्हीं दो का नाम आपको लिखना है। मतलब मेवाड़ में जो चित्र बने हैं उनमें से प्रेम पर आधारित कौन से चित्र बने हैं? तो इसका आंसर होगा बेटा आपका नायक नायिका भेद एक और दूसरा मारू रागनी। ठीक है, मारू रागनी को बेटा ढोला मारू भी बोलते हैं। क्वेश्चन नंबर तेईस है, कोटा में किस शासक के समय शिकार के चित्र अधिक बने हुए हैं? तो शिकार के चित्र उम्मेद सिंह के समय पे सर्वाधिक मात्रा में बने हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है, बीकानेर शैली के चित्रकारों के नाम बताइए। रुकनुद्दीन, इब्राहिम, साहिबदीन और ईसा, ये बीकानेर शैली के प्रमुख चित्रकार हैं। क्वेश्चन नंबर अच्छा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स यहाँ पर प्रिंट हो गया है गलती से। तो ये मंडिया क्या है? तो मंडिया होता है आर्ट स्टूडियो, ऐसी जगह जहाँ पर बैठकर चित्रकारी की जाती है। और किस शैली में मंडिया बोलते थे आर्ट स्टूडियो को? तो बीकानेर शैली में। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, किस चित्र शैली में चित्रकार का नाम, तिथि व उसका विवरण लिखा जाता था? तो वो थी बीकानेर शैली, जहाँ पर चित्रकार का नाम, किस तिथि में उस चित्र को बनाया गया है और उस चित्र के बारे में डिटेल लिखी जाती थी। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, सूरत खाना क्या है? तो चित्रशाला या स्टूडियो जहाँ पर चित्रकार एक जगह पर बैठकर चित्रण कार्य करता था उसको सूरत खाना कहते हैं। ठीक है, यानी कि एक तरह से सूरत खाना और मंडिया एक ही जगह है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, केशवदास ने किस ग्रंथ की रचना की? तो केशवदास ने रचना करी रसिक प्रिया, जैसे कि आप पहले भी पढ़ चुके हो, और दूसरा कवि प्रिया। दो ग्रंथ हैं जो केशवदास ने लिखे हैं। क्वेश्चन नंबर तीस, राजस्थानी शैली किन किन ठिकानों पर पली और पोषित हुई? तो राजस्थानी शैली मेवाड़ में, कोटा में, बूंदी में, जयपुर में और किशनगढ़ क्षेत्र में जो है पोषित हुई और पली। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है, किशनगढ़ शैली में राजा सावंत सिंह को दूसरे किस नाम से जाना जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा नागरीदास के नाम से राजा सावंत सिंह को जाना जाता है। यहाँ पर ये थर्टी वन हो जाएगा बेटा, ठीक है। और थर्टी टू, पिछवाई चित्र कहाँ पर बनाए गए हैं? पिछवाई की बात अभी हमने की थी, श्रीनाथ जी के पीछे जो पर्दा लगा होता है पिछवाई बोलते हैं, और ये है नाथ द्वारा में, यानी कि मेवाड़ कला केंद्र में। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, चौगान खिलाड़ी क्षेत्र का संबंध कौन सी कला शैली से है? तो ये जो है ना, ये एक चित्र है चौगान खिलाड़ी, ठीक है। चौगान खिलाड़ी का जो संबंध है वो जोधपुर शैली से है। Question number thirty four, Anirudh Singh Handa चित्र के चित्रकार का नाम बताइए। तो तुलसीराम, जिन्होंने अनिरुद्ध सिंह हांडा चित्र बनाया है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, मारू रागनी चित्र किस कला केंद्र पर बना है? तो मेवाड़ कला केंद्र पर मारू रागनी चित्र बना है। मैंने आपको अभी इससे पहले भी बताया है कि जहाँ पर मतलब दो चित्र जो प्रेम प्रसंगों पर आधारित हैं मेवाड़ राज्य के। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, जयपुर शैली को विकसित करने का श्रेय किस शासक को जाता है? सवाई जयसिंह, नाम से ही पता चल जाता है हमें। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, राजस्थान की शैली जहाँ पर सबसे सुंदर चित्र बनाए गए, तो किशनगढ़ शैली में सबसे सुंदर चित्र बने हैं। और मैंने ये भी बताया है कि राजस्थान शैली का सबसे सुंदर चित्र बनी ठनी है। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, किशनगढ़ शैली को पोषित करने का श्रेय किस शासक को जाता है? तो राजा सावंत सिंह को जाता है श्रेय किशनगढ़ शैली को बहुत ही ज़्यादा फेमस करने के लिए या फिर वहाँ पर चित्रकला को एक तरह से पोषित करने के लिए या चित्रकला का विकास करने के लिए। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन है, राजस्थान की शैली जिस पर सर्वाधिक मुगल प्रभाव हमको देखने मिलता है तो वो है बच्चे जयपुर शैली। और उसका कारण क्या था कि जो मुगल दरबार थे उनके जो संबंध थे जयपुर राज्य से घनिष्ठ थे, पारिवारिक थे। उनके जो रिश्ते थे वहाँ की जो राजकुमारियाँ थीं उनसे निकाह विवाह संबंध थे, जिसके कारण बहुत ही ज़्यादा राजस्थानी शैली जयपुर शैली के अंदर मुगल कला का प्रभाव हमको देखने मिलता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी, राग रागनी पर आधारित सर्वाधिक चित्र संपूर्ण राजस्थान के किस कला केंद्र में बनाए गए? तो बूंदी शैली आपने पढ़ा था, आरंभ ही वहाँ पर रागमाला के चित्रों से हुआ था चित्र बनाने का। तो ये थे बेटे आपके कुछ इंपॉर्टेंट फोर्टी क्वेश्चंस जो मैं लेकर के आई हूँ राजस्थानी शैली से। इसकी सीरीज टू भी मैं जल्द लेकर के आऊँगी, लेकिन उससे पहले हम मुगल कला पर कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर के आएंगे। बेटा आशा करती हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। बेटा अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दें। और बेटा शिक्षाप्रवाह पर आप नए हैं, अभी तक आपने शिक्षाप्रवाह को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल पर आप देखेंगे अपने चित्रकला के सभी वीडियोस को, सभी चैप्टर की वीडियोस को, सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को, रिजल्ट के बारे में अपडेट रहेंगे आप। ठीक है।